Hello friends, study with Mayank के करंट अफेयर सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 10 सितंबर 2021। तो चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, बिटकॉइन को आधिकारिक करेंसी के रूप में दर्जा देने वाला दुनिया का पहला देश निम्न में से कौन बन गया है? Option A El Salvador, option B Guatemala, option C Mexico, option D Brazil. देखिए, सेंट्रल अमेरिकी देश अल सल्वाडोर 7 सितंबर को दुनिया का पहला ऐसा देश बन गया है जहां क्रिप्टो करेंसी बिटकॉइन को लीगल टेंडर या आधिकारिक करेंसी का दर्जा दे दिया गया है। अल सल्वाडोर ने कुछ महीने पहले ही अपने इस इरादे की जानकारी दे दी थी। इस देश के राष्ट्रपति नयीब बुकेले की सरकार ने बिटकॉइन को आधिकारिक दर्जा देने का कदम तब उठाया है जब इसे लेकर वहां की जनता में बहुत भरोसा नहीं है और अंतर्राष्ट्रीय मंच से उपभोक्ताओं के लिए जोखिमों का हवाला दिया जा रहा है। बुकेले की सरकार का दावा है कि इस कदम से कई देशवासियों की पहली बार बैंक सेवाओं तक पहुंच बनेगी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अल सल्वाडोर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बीसीसीआई ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 के लिए निम्न में से किसे भारतीय टीम का मेंटर यानी मार्गदर्शक नियुक्त किया है? Option A Rahul Dravid, option B Mahendra Singh Dhoni, option C Sachin Tendulkar, option D Virender Sehwag. देखिए, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए टीम इंडिया का ऐलान कर दिया है। इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए बीसीसीआई ने टीम इंडिया के साथ बतौर मेंटर भारत के पूर्व दिग्गज कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को जोड़ा है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में महेंद्र सिंह धोनी टीम इंडिया के मेंटर की भूमिका में दिखेंगे। धोनी ने पिछले साल अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से क्रिकेटर से संन्यास ले लिया था। वो भारत के लिए अंतिम मैच 2019 विश्व कप सेमीफाइनल में खेले थे। माना जा रहा है कि उन्हें सीमित ओवरों की क्रिकेट के लिए रणनीति तैयार करने में उनके अनुभवों को देखते हुए इस भूमिका के लिए चुना गया है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी महेंद्र सिंह धोनी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत के निम्न में से किस गोल्फर को खेल में शानदार उपलब्धियों के चलते दुबई का प्रतिष्ठित गोल्डन वीजा प्रदान किया गया है? Option A Shiv Kapoor, option B Shiv Chaurasia, option C Aditi Ashok, option D Jeev Milkha. देखिए, पद्मश्री विजेता वो इंटरनेशनल गोल्फर जीव मिल्खा मिल्खा सिंह ने एक बड़ी उपलब्धि हासिल की है। देश के इस स्टार गोल्फ खिलाड़ी को बड़ा सम्मान मिला है। जीव मिल्खा सिंह को दुबई का 10 साल का गोल्डन वीजा मिला है। ऐसा करने वाले जीव मिल्खा सिंह पहले गोल्फर बने हैं। जीव मिल्खा सिंह उड़न सिख उड़न सिख मिल्खा सिंह के बेटे हैं। भारतीय गोल्फर जीव मिल्खा सिंह 10 साल का गोल, दुबई गोल्डन वीजा हासिल करने वाले दुनिया के पहले प्रोफेशनल गोल्फर बन गए हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी जीव मिल्खा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
किस राज्य सरकार ने प्राणवायु देवता नाम से एक अनोखी पेंशन स्कीम की शुरुआत की है? Option A Haryana, option B Bihar, option C Punjab, option D Tamil Nadu. देखिए, हरियाणा सरकार ने प्राणवायु देवता नाम से एक अनोखी पेंशन स्कीम की शुरुआत की है। इसके तहत खट्टर सरकार ने 75 साल से पूर्व ऊपर की उम्र वाले पेड़ों को पेंशन देने की योजना बनाई है। इन पेड़ों की देखभाल करने वालों को सालाना पच्चीस सौ रुपये पेंशन देने का फैसला किया गया है। इस स्कीम से पुराने किसानों और भूमिहीन मजदूरों को लाभ तो होगा ही, साथ ही पेड़ों की कटाई पर रोक लगेगी। इसके अलावा पर्यावरण भी सुरक्षित रहेगा और हवा की गुणवत्ता में भी सुधार होगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए हरियाणा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से किस भारतीय मूल के ऑस्ट्रेलियाई नागरिक को ऑस्ट्रेलिया सुप्रीम कोर्ट का जज नियुक्त किया गया है? Option A Rahul Kumar, option B Hemant Dhanji, option C Anil Tyagi, option D Mohan Agarwal. देखिए, भारत मूल के Hemant Dhanji Australia supreme court के जज नियुक्त हुए हैं। सिडनी बैरिस्टर एनएसडब्ल्यू के सुप्रीम कोर्ट में जज की भूमिका निभाने वाले भारतीय मूल के पहले ऑस्ट्रेलियाई बन गए हैं। धनजी को साल 1990 में एक लीगल प्रैक्टिशनर के तौर पर भर्ती कराया गया था और उनके पास तीन दशकों से ज्यादा का कानूनी अनुभव है। धनजी के पास तीन दशकों से अधिक का कानूनी अनुभव है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी हेमंत धनजी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हिमालय दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए 10 जनवरी, ऑप्शन बी 9 सितंबर, ऑप्शन सी 12 मार्च, ऑप्शन डी 5 अगस्त। देखिए, हिमालय के संरक्षण को लेकर हर साल 9 सितंबर को हिमालय दिवस मनाया जाता है। हिमालय में बेशकीमती जड़ी बूटियां भी पाई जाती है। हिमालय दिवस की शुरुआत आधिकारिक तौर पर जो है वो आपका 9 सितंबर 2014 को उत्तराखंड के तत्कालीन मुख्यमंत्री हरीश रावत ने की थी, जिसका उद्देश्य यह है कि एक ऐसा दिन हो जो हिमालय की परिस्थितिकी तंत्र के संरक्षण का संदेश फैलाने के लिए पूरे राज्य में मनाया जाए। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी 9 सितंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। केंद्र सरकार ने 8 सितंबर 2021 को कपड़ा क्षेत्र के लिए कितने करोड़ रुपए की उत्पादन लिंक्ड प्रोत्साहन यानी पीएलआई योजना को मंजूरी दे दी है? Option A 15,683 crore rupees, option B 18,683 crore rupees, option C 10,683 crore rupees, option D 20,683 crore rupees. देखिए, केंद्र सरकार ने जो है आपके 8 सितंबर 2021 को कपड़ा क्षेत्र के लिए 10,683 करोड़ रुपए की आवंटन लिंक्ड प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दे दी है। घरेलू विनिर्माण और निर्यात को बढ़ावा देने के लिए इस पीएलआई योजना को मंजूरी दी गई है। यह योजना 7.5 लाख से अधिक लोगों के प्रत्यक्ष अतिरिक्त रोजगार सृजित करने में मदद करेगी।
तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी 10,683 करोड़ रुपीस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सुरक्षा पर कैबिनेट समिति ने 8 सितंबर 2021 को एयरबेस से कितने परिवहन विमानों की खरीद को मंजूरी दे दी है? Option A 60, option B 22, option C 32, option D 56। देखिए, सुरक्षा पर कैबिनेट समिति ने 8 सितंबर 2021 को एयरबेस में 56 परिवहनों, परिवहन विमानों की खरीद को मंजूरी दे दी है। यह निर्णय भारतीय वायुसेना की परिवहन बेड़े को एक बड़ा प्रोत्साहन प्रदान करेगा। सी टू नाइन फाइव एम डब्ल्यू परिवहन विमान खरीदने के लिए इस सौदे पर 20,000 करोड़ रुपए से अधिक का खर्च आएगा। यह भारत में अपनी तरह का पहला सौदा है। सभी विमान स्वदेशी इलेक्ट्रॉनिक वायरवेयर, वॉरवेयर, सॉरी, वारफेयर सूट के साथ जो है बनाए जाएंगे। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी 56। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नीले आसमान के अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस पर कौन से केंद्र शासित प्रदेश में भारत के सबसे ऊंचे वायु शोधक का उद्घाटन किया गया है? Option A Chandigarh, option B Delhi, option C Puducherry, option D Lakshadweep. देखिए, नीले आसमान के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस पर चंडीगढ़ में भारत के सबसे ऊंचे वायु शोधक का उद्घाटन किया गया है। ये 24 मीटर ऊंचा आउटडोर वायु शोधन, वायु शोधन टावर है और लगभग 1 किलोमीटर के दायरे की वायु को शुद्ध करने में सक्षम है। यह अपने द्वारा ग्रहण की गई और छोड़ी गई वायु की गुणवत्ता सूचकांक भी दर्शाएगा। यह विद्युत के माध्यम से कार्य करता है। वायु शोधक वायु प्रदूषण के कणों को कम करने के लिए बड़े पैमाने पर वायु शोधक के रूप में डिजाइन की गई संरचनाएं हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने सितंबर 2019 को एक प्रस्ताव अपनाया जिसके द्वारा 7 सितंबर को नीले आसमान के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस की घोषणा की गई थी। इसका उद्देश्य जलवायु परिवर्तन, मानव और गृहीय समाज के साथ-साथ सतत विकास लक्ष्यों जैसे अन्य महत्वपूर्ण मुद्दों को शामिल करने के लिए व्यापक स्तर पर बातचीत को जारी रखते हुए सभी के लिए स्वस्थ वायु की आवश्यकता को प्राथमिकता देना है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए चंडीगढ़। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Post graduate institute of medical education and research और पंजाब विश्वविद्यालय ने किस शहर के लिए एक पराग कैलेंडर विकसित किया है जो भारत के किसी शहर के लिए अपनी तरह का पहला प्रयास है? Option A Delhi, option B Amritsar, option C Chandigarh, option D Hisar. देखिए, post graduate institute of medical education and research और पंजाब विश्वविद्यालय ने चंडीगढ़ के लिए एक पराग कैलेंडर विकसित किया है जो भारत के किसी शहर के लिए अपनी तरह का पहला प्रयास है।
पराग कैलेंडर को लगभग दो वर्षों तक हवाई या वायुजनित पराग और इसके मौसमी बदलाव का अध्ययन करने के बाद बनाया गया था। पराग कैलेंडर एक विशेष भौगोलिक क्षेत्र में मौजूद हवाई और वायुजनित पराग के समय की गतिशीलता को प्रतिनिधित्व करते हैं। वे एक ही चित्र में पूरे वर्ष में मौजूद विभिन्न वायुजनित परागों के बारे में आसानी से सुलभ दृश्य वितरण विवरण प्राप्त करते हैं। पराग कैलेंडर प्राय स्थान विशिष्ट होते हैं, जिसमें पराग की सांद्रता स्थानीय रूप में स्थानीय रूप से वितरित वनस्पतियों से निकटता से संबंधित होती है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी, चंडीगढ़। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day, take care.